नमस्कार दोस्तों, अयोध्या दर्पन में आपका स्वागत है। जैसा कि अदेशा पहले से लगाया जा रहा था, जैसी कि संभावना में पहले से थी, कि जोती मौर्या और आलोक मौर्या प्रकरण पर आज चुकी 26 अक्टूबर आज है, आज के दिन पेशी थी, और आज भी दोनों लोग कोर्ट में पेश नहीं हुए। हाला कि इलाहबाद हाई कोर्ट में आज हरताल थी वकीलों की, इसके चलते सुनवाई तो टल गई, लेकिन फिर भी दोनों लोग कोड तक आये ही नहीं दोनों तरप के वकीलों ने हाजरी माफी लगाई और 6 दिसंबर की तिथी फिर नियत कर गई लेकिन एक बात ये समझ में नहीं आ रहा है कि कवरीब 3-4 डेट से बराबर ना आलोक आ रहे हैं लड़ना इस तरह से मुकदमे बाजी नहीं होती जैसा कि पहले बताया जा चुका है आपको कि आलोक मौर्या ने सारी शिकायतों को जो जोती मौर्या के खिलाब उन्होंने भरष्टाचार के लिए किया था सारी शिकायतों को उन्होंने वापस ले लिया वह भी बीना शर्त बीना किसी शिकायत के बीना किनी दबाव के तो ऐसा लगता था कि सायद जोती मोर्या भी अपने मुकदमे को वापस ले लेगी और जो तलाग का केस आज सुनवाई नहीं हो पाई फिलहाल और फिर दिसंचे दिसंबर को डेट लग गई है लेकिन दोनों के वकीलों ने हाजरी माफी लगाया है इसका मतलब यह है मुकदमा अभी पूरी तरह जिन्दा है लेकिन दोनों को कोर्ट में ना आने से एक यह संभावना जो व्यक्त की जा रही थी कि दोनों में सुला समझावते के आसार बढ़ गए है चोकि अब उतना ज अधिवक्ता एपी सिंग साहब जो की इनकी पैर भी कर रहे थे आलोक मौरिया की ओभी मिलने आए और सबसे जो की बने अच्छे बातावाण में जो बात चीत हुई उससे लग रहा है कि दोनों के बीच में सुला समझावते के आसार बढ़ गए हैं और मुकदमे की पेशी पेना आना इसका तो प्रतक्ष प्रमाण है ऐसे जैसा की कानून ये कहता है कि बराबर निरंतर तीन चार पेशी अगर दोनों लोग नहीं आएंगे वकील भी आना बंद कर देंगे तो केस अपने आप खारिच कर दिया जाएगा लेकिन वही होता ना कि बात इतनी आगे लोगों की खुब चमकी शोसल मेडिया पर लोगों ने बहुत अच्छा पैसा कमाया पता नहीं ले कितने लोगों का चैनल जो चल नहीं रहा था वो चल गया तो जोती मौर्या का इतना तो योगदान हई है लेकिन ये कहा जा सकता है हम भी उम्मीद करें आप लोग भी प्र देश का वैसो भी बहुत बड़ा नुखसान जोती मौर्या ने किया है जोती मौर्या आलोग मौर्या की प्रकरण जैसे होता नहीं कि ये दोनों लोगों की बात इतने तक नहीं सीमित रही पता नहीं कि इतने लोग अपनी बेटियों को जो बाहर पढ़ रही थी बुला लि अब लेकिन एक बार अगर इन लोग के बाद सुलह समझाता हो जाएगा इन दिदा स्वाला नहीं रखेंगовать खबर चाहे जो चलाया हूँ लेकिन इतना जरूर कहा है कि यह एक अपवादित घटना थी इसका सामानी कर्ण नहीं किया जा सकता है हलाकि यह बहुत ही अपवादित घटना थी इस तरह के तलाक आप कचेहरी में चले जाए कि सहकणों जोती मवर्या आलोक मवर्या ऐसे कचेह बना दिया गया लेकिन जो जैसा कि मैंने सुबा वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि जो नया अपडेट होगा उसको शाम को लेकर मैं फिर उपस्तित हूँगा तो मित्रों फिर मैं आ गया हूं नया अपडेट के साथ में क्योंकि अभी अभी मैंने सर्च किया तो पा भी लगा दिया और फिर छे दिसंबर इसकी डेट रख दी गई है लेकिन अगर फिर दोनों लोग नहीं आएंगे तो फिर डेट रख यह इसे करते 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 जैसे होता अदम पैरवी अदम पैरवी में जैसा लगता है कि मुकदमा एक हारीज हो जाएगा अपने आप तलाग का जो मुकदमा दायर किया था जूती मौर्या ने ऐसे ऐसे करते हुए जिसको अदम पैरवी कह जाता है अदम पैरवी में मुकदमा खारीज हो जाएगा और दोनों लोगों के अंदर सूला समझोता हो जाएगा इसके आसार वढ़ गए हैं आप लोग भी प्रार्थना कीजिए हम भी प्रार्थना करें कि इन दोनों के बीच में फिर से सूला समझाता हो देखते रहिए अजोध्यादरपन धेर सारी शुक्तामना आपको धन्यवाद